दादी नानी के बताए कमाल के टिप्स। खाना बनाना एक कला है और यदि आप ऐसा भोजन बनाने की शौकीन हैं जो कम समय में ज़्यादा स्वादिष्ट बने तो यह kitchen tips आपके काम ज़रूर आ सकते हैं। नंबर एक, कच्चा पनीर बच गया हो तो उसे ताज़ा रखने के लिए थोड़ी सी चीनी उस पर छिड़क कर फ्रिज में रखें। नंबर दो, अंडे उबालते समय पानी में एक से दो चम्मच अंडों की मा, मात्रा अनुसार नमक डालें। अंडे कम समय में ही उबल जाएंगे। नंबर तीन, टमाटर का सूप जब घर पर बनाएं तो बनाते समय थोड़ा सा सूखा पुदीना डाल दें, सूप का स्वाद और भी अधिक बढ़ जाएगा। नंबर चार, पहले से बची रोटी पराठों का पुनः प्रयोग करने करना हो तो थोड़े से बेसन में नमक, मिर्च, हींग मिलाकर घोल बनाएं। तवे पे पराठा या रोटी को डालें, उसके ऊपर से इस घोल को डालकर पकाएं। स्वाद बढ़ जाएगा और बची हुई जो रोटी है या फिर पराठा है वो वेस्ट भी नहीं होगा। नंबर पाँच, टमाटर के छिलकों को उतारने के लिए स्टील की छलनी में टमाटर रख कर उसे पाँच मिनट तक स्टीम पर पकाएं। छिलका जो है वो आराम से उतर जाएगा। नंबर छः, भिंडी, मटर, करेला, परवल आदि सब्जी का स्वाद बढ़ाने के लिए उसमें थोड़ी सी जो है चीनी डाल दीजिए, इनका स्वाद फिर और भी आ जाएगा। नंबर सात, सर्दियों में दही जम जल्दी जमाने के लिए एक बर्तन में हल्का सा गर्म पानी रख कर उसमें दही वाला बर्तन रखते ही रख दें, दही जो है जल्दी जम जाएगा। नंबर आठ, नए आलूओं को ख़राब होने से बचाने के लिए बाज़ार से आलू लाकर धो कर धोकर मिट्टी हटाकर सुखाकर खुली हवादार टोकरी में रखें। ख़राब वालों को पहले से अलग कर दें तो जो आपके जो नए आलू हैं वो जल्दी ख़राब नहीं होंगे। नंबर नौ, सूप बनाते समय सब्जियों को ज़रूरत से अधिक ना उबालें। जिस सब्ज़ी को ज़्यादा समय लगे उसे पहले विसिल लगा लें, यानी कि उसे कुकर में डाल के एक सीटी लगा लें। इससे सूप ज़्यादा स्वादिष्ट और पौष्टिक बनेगा। नंबर दस, सूप में नमक मसाले अपने स्वाद अनुसार मिलाएं। कई बार कम या ज़्यादा नमक या मसाला स्वाद बिगाड़ देते हैं। नंबर ग्यारह, फ़िश को अच्छी तरह से धोकर उसमें शक्कर डालकर थोड़ी देर के लिए रख दें। फिर इसे फ्राई करके क्रिस्पी फ़िश का जो है वो स्वाद ले सकते हैं।
नंबर बारह, हरी सब्जियों को फ्रेश रखने के लिए आप इन्हें प्लास्टिक बैग में एयर टाइट करके रख सकते हैं। ऐसा करने से आपकी जो सब्जियां हैं और भी ज़्यादा समय तक वो ताज़ा रहेंगी, जल्दी ख़राब नहीं होंगी। नंबर तेरह, राजमा या फिर उड़द की दाल बनाने के लिए पानी में उबालते समय नमक नहीं डालें, जल्दी पकेगी और जो नमक है दाल गलने के बाद डालें। नंबर चौदह, यदि आपको उबले हुए अंडे छीलने में कोई परेशानी होती है तो इसके लिए आप अंडे उबालने के बाद उसमें क्रैक कर दें, फिर इन्हें ठंडे पानी में डालकर रख दें। इस तरीके से अंडे आसानी से जो हैं वो छिल जाएंगे और आपको कोई परेशानी भी नहीं होगी। नंबर पंद्रह, यदि चाकू की धार कम हो गई है या चाकू ठीक से काम नहीं कर रहा है तो आप घर में मौजूद कप के बैक पार्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि आप अपने कप को पलट कर उसके पीछे वाला जो हिस्सा होता है उसके ऊपर चाकू को रगड़ने से आपका जो चाकू है वो फिर से तेज़ धार वाला हो जाएगा। नंबर सोलह, माइक्रोवेव खाना गर्म करने के लिए आसान उपाय है, लेकिन जब इसमें आप खाना गर्म करें तो उसे प्लेट में चारों तरफ गोलाई में फैला लें और बीच में खाली जगह छोड़ दें। इससे आपका जो खाना है वह आसानी से और कम समय में गर्म हो जाएगा। नंबर सत्रह, यदि सब्जी में नमक पड़ गया हो ज़्यादा या ज़्यादा सब्जी ज़्यादा तीखी बन गई हो तो उसे कम व संतुलन संतुलित करने के लिए मलाई, दही या फिर फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर अट्ठारह, देसी घी को अधिक दिनों तक ताज़ा रखना चाहते हैं तो उसमें एक चुटकी सेंधा नमक व गुड़, या तो आप सेंधा नमक मिला दीजिए या गुड़ मिला दें तो इससे आपका देसी घी है वो ख़राब नहीं होगा। नंबर उन्नीस, दिन भर चाय बनाने के बाद उसकी पत्ती को धोकर छान लें, फिर उसे पौधों के गमले में डालें। यह एक बेहतरीन खाद का काम करता है। नंबर बीस, दही जमाते समय यदि दूध में एक छोटा टुकड़ा नारियल का मिला दिया जाए तो दही जो है वो बहुत बढ़िया जमता है और दो तीन दिन तीन दिन तक ना वो फ्रेश भी रहता है, जल्दी खट्टा नहीं होता है। नंबर इक्कीस, इस्तेमाल हो चुके नींबू के छिलकों को इकट्ठा करके उसमें नमक मिलाकर धूप में दिखाते रहें। कुछ ही दिनों में आपका जो नींबू है ना, नींबू का अचार जो है वो तैयार हो जाएगा। नंबर बाईस, हरी सब्जियों को ढककर पकाएँ ताकि उनमें मौजूद विटामिन भाप के साथ उड़े नहीं। नंबर तेईस, सब्जियाँ, सलाद आदि बहुत छोटे छोटे आकार में काटने से उनकी जो पौष्टिकता है ना वो कम हो जाती है। कभी भी किसी भी वेजिटेबल को बहुत ज़्यादा छोटे टुकड़ों में नहीं काटना चाहिए। नंबर चौबीस, पाई बनाने या किसी चीज़ को माइक्रोवेव में गर्म करने के लिए कांच के बर्तन का इस्तेमाल करें, जबकि केक बनाने के लिए नॉन स्टिक या सिलिकॉन पैन का प्रयोग कर सकते हैं। नंबर पच्चीस, नॉन स्टिक पैन को गर्म करने से पहले उससे non stick vegetable cooking spray से कोट कर लीजिए। साथ ही उसे तीन मिनट से ज़्यादा देर तक गर्म ना करें। नंबर छब्बीस, दाल में नमक अधिक हो तो उसमें एक टेबल स्पून फ्रेश क्रीम मिला दें। नंबर सत्ताईस, दाल में अगर पानी ज़्यादा हो जाए तो उसे फेंके नहीं, बल्कि सब्जी या फिर सूप बनाने में आप उसका प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, आशा है कि आपको आज के ये kitchen tips पसंद आए होंगे और आपको इससे कुछ हेल्प मिली होगी। वीडियो को अच्छा लगा हो तो इसको लाइक, शेयर ज़रूर करें। ऐसी ही वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।